हेलो मेरी प्यारी फैमिली, welcome इन Aapki Pooja. आज बना रहे हैं Coffee केक, बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी। गरम पानी लीजिए, गरम बोले तो एकदम Hot Water, और उसके अंदर डाल दीजिए Cocoa Powder. Cocoa Powder डालेंगे, जितना हमने पानी लिया है उतना ही Cocoa Powder डाला है। और देखिए, हमेशा मैं आपको ये बात कहती हूँ कि जो भी इंग्रेडिएंट लिए वो कंपनी का होना चाहिए, जिससे कि ना टेस्ट में बहुत ही अच्छा एक फ़र्क आप देख ले, खुद ही देख लेंगे कि जो नॉर्मल जैसे कि आप ऐसे खुला हुआ जो सामान लेते हैं उसमें और ब्रांडेड सामान में ना बहुत ही मतलब टेस्ट का फ़र्क आता है। और एक टेबलस्पून ली है Coffee, गर्म पानी फ्रेंड्स इसलिए लिया है Cocoa Powder और Coffee को ना एक लम्स फ्री आप घोल बना लीजिए, मतलब इसमें कोई भी गुठली नहीं होनी चाहिए। और जैसे कि मैं आपसे ब्रांड की बात कर रही हूँ तो ब्रांड हमें अच्छा ही लेना है, चाहे वो मैदे का हो, चाहे इसमें Coffee का हो, चाहे Cocoa Powder का हो। तो मैंने इस कंपनी का जो है वो वेनिला वाला लिया है Coffee Powder, जिससे कि आपका जो टेस्ट है ना केक का वो बहुत अच्छा आता है। और इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें एसेंस डालने की, क्योंकि हमने वेनिले का ही Coffee Powder लिया है। बस एक घोल अच्छा सा रेडी सा लम फ्री वाला तैयार करके रख लीजिए साइड में। अब लेंगे मिक्सिंग बोल। देखिए फ्रेंड्स, सारा जो आदमी क्या कमाता किस लिए है, खाने के लिए, तो मैंने आपको बार बार बोला है कि ब्रांडेड सारी चीज़ें लेनी चाहिए, जिससे सच में फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा एक आपको फ़र्क महसूस होगा, टेस्ट भी बहुत लाजवाब आता है। अब फ्रेंड्स इस टाइप पे लेंगे हम लोग ऑयल। अब मौसम देखिए थोड़ा सा बदलाव आ चुका है, तो हम लोग ऑयल की जगह बटर ले सकते हैं। और ये देखिए आप दही ले देख रहे हैं जो, ये मैंने थोड़ा सा गाढ़ा दही लिया है। सपोज टू भी क्या होता है ना फ्रेंड्स कि जैसे हम ये घोल रहे हैं और आगे ड्राई इंग्रेडिएंट्स भी मिक्स करेंगे तो क्या होता है कि थोड़ा गाढ़ा बन जाता है। जैसे अब ड्राई इंग्रेडिएंट्स हम लोग डालने जा रहे हैं तो दही अगर पतला होगा तो ठीक है, गाढ़ा है तो उसको पतला करने के लिए आप एक दो टीस्पून ना दूध भी ले सकते हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो अगर आप ब्रांडेड दही लेंगे तो वो थोड़ा आप मलाईदार भी होता है और अच्छा गाढ़ा भी होता है। तो यही चीज़ मैं आपको समझा रही थी। ड्राई इंग्रेडिएंट्स में maida, Baking Powder, Baking soda और <clears throat> शुगर वगैरह सब हम लोगों ने डालकर छान ली है। और ये साथ में डाला है नमक। नमक से क्या है कि जो मीठापन जो होता है ना, इसका एक अलग सा स्वाद निकल के आता है। अब देखिए मैं आपको इस टाइम पर ये भी बोलूँगी, जैसे स्पैचुला का भी यूज़ करेंगे और विस्कर का भी। वो देखिए विस्कर तो अच्छा यूज़ है इसका कि मिक्स कर देगा, बट क्या होता है कई बार क्या होता है जो, जो इसके सरफेस में तले में जो बैठ जाता है ना, जैसे पाउडर फॉर्म जो होती है, तो उसको आप स्पैचुला से यूज़ करके नीचे से घुमाते हुए मिक्स करें। तो ये देखिए मैं आपको फ़र्क भी साथ साथ आपको बता रही हूँ। और साथ में जो हमने ये Coffee वाला घोल, कोकोआ पाउडर वाला घोल बना के रखा था गर्म पानी में, वो साथ ही में मिक्स कर देंगे। धीरे धीरे शुरुआत करें, आहिस्ता से घोलें और पूरा ऐसे स्पैचुला की देखिए मदद लूँगी मैं आगे। पहले हम विस्कर से इसको मिक्स करेंगे और साथ ही में ये देखिए मैं आपको कंसिस्टेंस भी दिखाऊंगी कि कैसे हमें चाहिए। अभी साइड से उतार के अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे, जिससे कि क्या है फ्रेंड्स, जैसे जो जिसका काम होता है ये बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर होता है, ताकि अच्छी तरीके से सारे घोल में मिल जाए वो, ताकि अपना काम पूरा कर ले। जिस वजह से हम लोग फुलावट के लिए कह सकते हैं, स्पॉन्जीनेस के लिए कह सकते हैं, एक्स्ट्रा मॉइस्ट जो हमारा इस केक में आपने पहले पढ़ा होगा थंबनेल में ही, एक्स्ट्रा मॉइस्ट और एक्स्ट्रा सॉफ्ट जो मैंने वर्ड यूज़ किया है ना, तो उस वर्ड का जो मैंने पूरा आपको दिया है इस रेसिपी में, वो आप बनाकर जब खाएंगे ना तब आपको इस वर्ड का मतलब समझ आएगा कि एक्स्ट्रा सॉफ्ट और एक्स्ट्रा मॉइस्ट का क्या मतलब है। जो आप बनाएंगे, जब खाएंगे, जब आपको पता चलेगा फ्रेंड्स। ये बात देखिए कहने की है, बट आप बना के देखेंगे तो कहेंगे वाकई में आपने बहुत अच्छा केक बनाना सिखाया। तो देखिए ये सब चीज़ें आपको मैं सिखाती हूँ हमेशा गैस पर। और इसको फ्रेंड्स पूरा पचपन मिनट लगे थे बेक होने में, क्योंकि बड़ा केक बनाया था तो एक घंटे के आसपास भी आपका लग सकता है। ये देखिए एक घंटे बाद हमारा जो है ये स्पॉन्ज रेडी हो गया Coffee वाला। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको ना इसमें chocolate Ganache भी बनाना सिखाया है। इसमें क्या है, हम बिना ताम झाम के बहुत ही आराम से हम लोग Ganache बनाएंगे। सिर्फ जो Chocolate ली है वो, ना ही हमने इसमें क्रीम डाली है ना बटर डाला है। सिर्फ सिर्फ जो मेरे पास रखा हुआ था घर में अवेलेबल दूध, थोड़ा सा मलाई वाला सा था, उसको मैंने इसमें यूज़ किया है। तो पहले गर्म पानी में ये जो मैंने रखा है बोल और Chocolate, उसको मैं थोड़ा सा पिघाल लूँगी डबल बॉयलर की सहायता से। और इस टाइम पे मैं देखिए आधा आधा चम्मच, एक एक चम्मच करके डाल दूँ, क्योंकि फ्रेंड्स ज़रूरत नहीं है मेजरमेंट की, क्योंकि घर में इतनी आसानी से केक बनते हैं ना, हमें इन चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो बहुत ही आसानी से मेरे यहाँ पे दो ढाई चम्मच लगे मलाई और दूध के ना, जो मिक्स था मलाई में दूध, उससे मेरी देखिए इतनी सुपर सॉफ्ट, इतनी शाइनी मेरी Ganache बन गई थी। तो देखिए आप खुद देख सकते हैं फ्रेंड्स, सिर्फ हमने Chocolate को मलाई के साथ पिघाला है डबल बॉयलर में और हमारी Ganache एकदम रेडी हो गई है। अब जो बना हुआ स्पॉन्ज था ना, उसको फ्रेंड्स मैंने डीमोल्ड कर दिया, ठंडा कर दिया। फ्रेंड्स इस चीज़ का ज़रूर आप ध्यान रखिएगा कि गरम गरम पे डालेंगे तो आपकी ना सेट नहीं होगी Chocolate, तो आप रिमूव गैस से करके Ganache भी थोड़ी ठंडी कर लीजिएगा और केक स्पॉन्ज भी।
ठंडा करने के बाद आप है ना Chocolate स्पॉन्ज के ऊपर डाल दीजिएगा। मतलब इतनी अच्छी आप कहेंगे Ganache बनी है। और चाहे तो आप देखिए फ्रेंड्स, इस वाली Ganache को ना छान भी सकते हैं। जो आप देख रहे होंगे थोड़ी सी दरदरी है, वो इसलिए है कि थोड़ा जो Chocolate था मैंने ऐसे ही रखा था, क्योंकि मुँह में जब क्रंचीनेस आता है Chocolate का, जैसे कटी हुई Chocolate थोड़ी रह जाती है, वो अगर आपको ऐसे पसंद है तो ऐसे यूज़ कर लीजिए, अदरवाइज़ आप इसको थोड़ा सा और छान के भी यूज़ कर सकते हैं। अब इफ़ेक्ट भी आपके ऊपर है कि इफ़ेक्ट आप कैसे देना है, ड्रिपिंग वाला देना है या फिर इसको पूरा कवर करना है, मतलब डिपेंड्स ओनली फॉर, मतलब ओनली ऑन, मतलब आपके ऊपर है। देखिए फ्रेंड्स, मेरे कहने का मतलब है कि घर में जो भी आप कि, किसी भी तरीके से बनाए, काम है आपका सीखना और बनाना। तो इसीलिए मैं फ्रेंड्स आपके लिए इतनी अच्छी, सस्ती, यमी और बहुत ही ज़्यादा अच्छी रेसिपीज़ लेकर आती हूँ। जैसे मैंने ये वाली डार्क Chocolate मैंने मिल्क की ना, वैसे ही वाइट वाली Chocolate की थी और बहुत ही सिंपल सी बस एक ये जो कहते हैं ना जिग जैग वाला जो डिज़ाइन है हम लोग वो बनाएंगे, मतलब बिना ताम झाम के ना फ्रेंड्स, और बहुत ही आसानी से मैं आपको सारे ये घर में केक्स जो होते हैं वो बनाना सिखाती हूँ। तो इसी तरीके से वाइट वाली Chocolate Chocolate जो थी वो मैंने एक पाइपिंग बैग में भर के इस तरीके से की। अगर आप चाहते हैं तो स्पून भी यूज़ करते हैं, बट इससे क्या है ना, जो पाइपिंग बैग से है इससे डिज़ाइन बहुत अच्छा आता है और देखने में केक भी बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद बस आप ठंडा कर लीजिए केक और कट करके खा लीजिए। अच्छा, इस टाइम पे मैं आपको ये भी कहूँगी, डायरेक्ट ही इसी वक्त ना आप कट कीजिएगा। क्यों? क्योंकि ना आ, क्या होता है इस टाइम पे Chocolate थोड़ी सेट नहीं होती। अगर जल्दी है ना फ्रेंड्स तो आप फ्रिज में रख लीजिए। फ्रिज में आप 10-15 मिनट में मतलब आप इसको ठंडा करके खा सकते हैं। अदरवाइज रूम टेम्परेचर पे आप आराम से 1-2 घंटे या ओवरनाइट भी छोड़ना है तो नो प्रॉब्लम। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम मैं आपको दिखाती हूँ super hit coffee chocolate cake हमारा रेडी है। और इसके मैं आपको देखिए हमेशा की तरह आप देख रहे हैं केक कितना सॉफ्ट है और कितनी अच्छी हमारी जो आ, केक की स्लाइस आएगी ना, आप देखिएगा मज़ा आ जाएगा फ्रेंड्स। इस केक की रेसिपी में आप ऊपर से देख रहे हैं फिंगर मैंने लगाई है जान के, ताकि जो केक जो हमारा जो Chocolate हमने ऊपर से डाली है वो मेल्ट भी नहीं हुई है और मतलब पूरी तरह से सेट हो गई है। तो मैंने दो घंटे के लिए फ्रेंड्स ऐसे ही छोड़ दिया था। इसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। अगर आपको जल्दी है तो दस मिनट आप फ्रिज में रख दीजिए रख दीजिएगा, ताकि क्या है ऊपर वाली जो Chocolate आपने डाली है वो सेट हो जाएगी। तो तैयार है फ्रेंड्स आपका ये Coffee chocolate cake रेडी। और ये मैं बाइट आपके लिए ले रही हूँ एक, और खा के मैं आपको बताती हूँ अपना रिएक्शन क्या है मेरा रिएक्शन स्वाद का। हम्म, बताते हुए भी ना फ्रेंड्स इतना टेस्टी, इतना अच्छा, इतना फर्स्ट क्लास सा हमारा chocolate cake.